28 जनवरी को बिहार बंद का ऐलान छात्रों के समर्थन में अब छात्र संगठन ने भी आह्वान किया है। आपको बता दें कि NTPC-RRB के परीक्षा में धांधली को लेकर छात्र सड़कों पे उतरे हुए हैं। लगातार पूरे बिहार में घूम घूम कर रेल ट्रैक को जाम कर लोग प्रदर्शन कर रहे हैं। हालांकि छात्रों के प्रदर्शन पे पुलिस के द्वारा कई तस्वीरें निकल के सामने आई, जहां पुलिस ने छात्रों को खदेड़ा है। कहीं पे लाठियां चलाई गई है तो कहीं पर गोलियां। आपको बता दें कि अब छात्र संगठन ने यह फैसला लिया है कि 28 जनवरी को बिहार बंद का ऐलान किया गया है। छात्र संगठन आइसा इनौस ने बिहार बंद का आह्वान किया है। इसके पूर्व 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के अवसर पर तिरंगा मार्च निकालने का भी ऐलान किया गया है। आरआरबी और एनटीपीसी परीक्षा के रिजल्ट में धांधली के खिलाफ आइसा के नौजवान संगठन इनकलाबी नौजवान सभा छात्र संगठन अब छात्रों के साथ खड़ा हो गया है। आंदोलन कर रहे छात्रों पर हुए लाठीचार्ज, उनके ऊपर जो मुकदमे दर्ज किए गए हैं, साथ ही साथ गिरफ्तार छात्रों को जल्द से जल्द रिहा करने की मांग को लेकर अब 28 जनवरी को बंद का आह्वान छात्र संगठनों के द्वारा की गई है। इससे पहले गणतंत्र दिवस के मौके पर छात्र संगठन पूरे राज्य में युवा तिरंगा मार्च निकालेंगे। हम हैं इसके मालिक, हिंदुस्तान हमारा, हमारा देश, हमारी रेल, हमारा रोजगार, हमारा अधिकार तथा हक मारी और दमन क्यों, मोदी नीतीश जवाब दो नारे के साथ पूरे राज्य में युवा तिरंगा मार्च निकालेंगे। छात्र युवा अधिकारों और गणतंत्र की रक्षा करने का आह्वान छात्र संगठन ने किया है। इनौस के राष्ट्रीय अध्यक्ष विधायक मनोज मंजिल, आइसा के महासचिव विधायक संदीप सौरभ, इनौस के अध्यक्ष विधायक अजीत कुशवाहा के साथ ही कई छात्र संगठन है वो इस आंदोलन में छात्र छात्राओं की समस्या को लेकर अब छात्रों के साथ खड़े दिख रहे हैं। साथ ही साथ उन्होंने एक साझा प्रेस विज्ञप्ति भी जारी कर मोदी और नीतीश सरकार के खिलाफ आंदोलन करने की धमकी देते हुए कहा है कि रेलवे बेचने और नौकरी खत्म करने पर आमदा मोदी सरकार को पीछे हटने पर हम मजबूर कर देंगे। जब तक छात्रों की मांग नहीं मानी जाएगी तब तक हमारा आंदोलन चलता रहेगा। छात्र संगठनों ने कहा कि प्रत्येक साल 2 करोड़ रोजगार देने का वादा करने वाली मोदी सरकार और 19 लाख रोजगार देने की वादा करने वाली नीतीश सरकार बताया उसने छात्रों के लिए अब तक क्या किया है। रोजगार सृजन के नाम पर अब तक सरकार ने ऐसा कौन सा काम किया है जिससे कि छात्र छात्राओं के भविष्य को सुधारा जा सके। हालांकि जो हालात देश के अंदर बने हुए हैं ऐसे में छात्र छात्राओं का भविष्य अधर में लटकता हुआ दिख रहा है। छात्र संगठनों का कहना है कि वो इस आंदोलन का समर्थन कर रहे हैं और आगे अभ्यर्थियों की मांग पर वो सड़कों पर भी उतरेंगे और इसी कड़ी में 28 जनवरी को बिहार बंद का आह्वान किया गया है। छात्र युवा नेताओं ने कहा कि 2019 में रेल मंत्रालय के द्वारा जारी पैंतीस हज़ार दो सौ इक्यासी पदों के लिए हुए स्नातक स्तरीय परीक्षा का पीटी रिजल्ट 14 जनवरी 2022 को आया। पीटी के रिजल्ट में पदों के 20 गुना रिजल्ट जारी करने की बात कही गई थी। इस लिहाज से सात लाख रिजल्ट आने चाहिए थे। रेलवे ने रिजल्ट भी इतना ही जारी किया, लेकिन इसमें तकरीबन चार लाख रिजल्ट ऐसे हैं जिनमें कोई एक अभ्यर्थी दो से अधिक, यहाँ तक कि सात पदों पर सफल हुआ है। इस तरह वास्तविकता में महज दो लाख छिहत्तर हजार रिजल्ट ही जारी हुए हैं। अभ्यर्थियों की मांग एकदम जायज़ है। एक पद के लिए एक अभ्यर्थी का एक ही रिजल्ट होना चाहिए। इससे साफ प्रतीत होता है कि रेलवे ने जितनी वैकेंसी निकाली थी उतनी बहाली नहीं कर रही है। अभ्यर्थी सरकार के इस खेल को समझ रहे हैं। तो संगठनों ने कहा कि दूसरा मामला ग्रुप डी की है। इसमें एक लाख तीन हजार पदों पर बहाली होनी थी, जिस पर तकरीबन एक करोड़ आवेदन आए थे। यह अपने आप में देश में बढ़ती बेरोजगारी दर को दिखला रहा है, जहां ग्रुप डी के पदों के लिए भी भारी मारामारी है। पहले नोटिफिकेशन में इस परीक्षा में केवल पीटी परीक्षा लेने की बात कही गई थी, लेकिन अब एक तुगलकी फरमान निकालकर दो परीक्षाओं का आयोजन करने की बात कही जा रही है। छात्र संगठनों ने कहा है कि बिहार के व्यापक छात्र नौजवानों से 26 जनवरी के युवाओं के
तंत्र मंत्र के बादशाह, भारत के जाने माने सर्वश्रेष्ठ
गुरु खान जी।
मिलेगा हर समस्या का समाधान गारंटी के साथ।
मेरी बेटी की शादी के लिए बहुत से रिश्ते आते थे, पर कोई ना कोई अड़चन पड़ जाती थी। इसी वजह से मेरा पूरा परिवार बहुत परेशान था। बाबा जी की दुआओं से आज मेरी बेटी एक बड़े घर की बहू बनी।
भटको चाहे जहां, काम होगा सिर्फ यहाँ। ग्रह कलेश, कर्ज मुक्ति, प्रेम विवाह, जादू टोना, पति पत्नी में अनबन, सौतन या दुश्मन से छुटकारा, विदेश यात्रा में रुकावट, फिल्मों में प्रवेश और कोर्ट कचहरी जैसी समस्याओं का समाधान।
सभी समस्याओं का समाधान गुरु खान जी। अभी कॉल करें nine eight two one seven zero seven nine nine six.
से अपील है कि वो तिरंगा मार्च में शामिल हो और 28 जनवरी को बिहार बंद करने के लिए सड़कों पर उतरे।